तेलंगाना राज्य में राहुल गांधी की भारत जोड़ो पैदल यात्रा का साठवां दिन। यात्रा तेलंगाना राज्य के अल्लादुर्ग से सुबह प्रारंभ हुई। युवाओं को रोजगार प्रदान करने और दैनिक आवश्यकता वाली वस्तुओं की कीमतों में वृद्धि को नियंत्रित करने में वर्तमान सरकार की विफलता को उजागर करने के लिए यात्रा निकाली जा रही है। जीमैट फाउंडेशन यात्रा का समर्थन करता है और लोगों के लिए रोजगार मेले की व्यवस्था करके युवाओं के लिए नए स्टार्टअप शुरू करने में योगदान देता है। इस प्रकार जीमैट फाउंडेशन छात्रों को उद्यमी कैरियर शुरू करने का अवसर प्रदान करता है। दर्शकों से अनुरोध है कि वे वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। नवयुवकों में बेरोजगारी की समस्या को लेकर सरकारी तंत्र के विरुद्ध पद यात्रा कन्याकुमारी से कश्मीर तक चलेगी। रास्ते में अलग अलग लोग मिलते हैं, अनेक कर्तव्य दिखाते हैं और युवा नेता राहुल गांधी के साथ अपनी समस्याएं साझा करते हैं। Bharat Jodo Yatra के यादगार पलों को ताज़ा रखने के लिए तस्वीरों में कैद किया है।
शुरू हुई। यात्रा में कई मुद्दे उठाए जा रहे हैं, जिसमें एक अहम मुद्दा है अनएम्प्लॉयमेंट, यानी कि बेरोजगारी। सभी युवा सड़कों पर उतरकर राहुल गांधी को समर्थन दे रहे हैं। इसी
कर्मचारियों की जो समस्याएँ हैं, छठे वेतन आयोग जो हिमाचल में लागू है, उसकी जो समस्याएँ हैं, उन सबको एड्रेस करने की क्षमता और पुरानी पेंशन की बात, उन सबको एड्रेस करने का काम कांग्रेस पार्टी कर रही है। शायद यही वजह है कि भारतीय जनता पार्टी के नेता घबरा गए हैं और वो गांधी परिवार के घर में, जैसे उनकी पुरानी आदत है कि वो बाथरूम में झांकते हैं, तो साहब गांधी परिवार में वो झांक रहे हैं कि क्या हो रहा है। शायद गांधी परिवार को भी पता नहीं होगा कि उनके घर में ये हो रहा है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के नेता बता देंगे, सर्टिफिकेट दे देंगे कि राहुल और उनकी बहन की नहीं पट रही है, उनकी मां की नहीं पट रही है, उनमें नहीं पट रही है, किन में नहीं पट रही है।
जी बिल्कुल।
तो अब इनके सर्टिफिकेट यही लोग दे सकते हैं और चाहे ये जिसको चाहे उसके टुकड़े टुकड़े गैंग कह दे या अर्बन नक्सल कह दे या अर्बन लेखक कह दे, कलमकार कह दे, ये इनका अब अपने आप में ही एक बड़ा वो स्थिति है। तो इस, इनकी टिप्पणियों को अब कोई गंभीरता से नहीं लेता और हिमाचल में यदि आप जिक्र कर दीजिए तो लोग हंस।
जॉब ही जॉब वीडियो द्वारा हम राहुल गांधी की भारत जोड़ो मिशन का समर्थन करते हैं और लोगों को रोजगार पाने के लिए स्वयं के साधन जुटाने के लिए प्रेरित करते हैं, क्योंकि सरकार नौकरी देने में असमर्थ है। सबसे पहले हमें युवाओं की मानसिकता बदलने की जरूरत है। उन्हें सूचित किया जाना चाहिए कि प्रचलित सिस्टम में सरकारी नौकरियां मिलना असंभव है। साथ ही अभिभावकों को मान लेना चाहिए कि वर्तमान प्रतिकूल परिस्थितियों में सरकारी नौकरियां आने वाले 25 से 30 वर्षों तक नहीं मिल सकती है। इसके अतिरिक्त प्रोफेशन संस्थानों की वर्तमान शिक्षा प्रणाली को बदलने की आवश्यकता भी है। थ्योरी विषयों में परीक्षा का तुरंत बहिष्कार कर डिग्री डिप्लोमा केवल प्रैक्टिकल परीक्षाओं द्वारा प्रदान किया जाना चाहिए। एग्जामिनेशन सिस्टम में बदलाव से यूपीएससी, आईएएस और गेट जैसी क्वालिफाइंग एग्जाम आयोजित करने की प्रथा बंद हो जाएगी। इस प्रकार माता-पिता की खून पसीने की कमाई पेपर लीक और कई अन्य भ्रष्टाचार के कारणों से बर्बाद नहीं होगी। ये सभी बदलाव राहुल गांधी की तपस्या यात्रा को सफल बनाने में योगदान देंगे।
New startups for the job fair. 1 Rural based startups learn new skills in schools from class 6 to 8th level. It is time to develop computer hobby and promote computer learning aptitude. 2 School students math lab tutors training for graduates. 3 Map making skills for graduates to make Patwari maps or serve engineers and architect firms. 4. Crop area planning and crop growth monitoring by mobile images. 5. Digital Land Survey, DLS, equipment production and training for map making. 6. Development of rural area water supply projects. 7. B.O.T projects planning and design for corporate houses. 8. Development of franchise models from IPR products to enjoy monopoly market.
GMAT foundation द्वारा रोजगार मेला। रोजगार सह कौशल मेला दुर्ग भिलाई के कॉलेजों से PGDCA, BCA, BBA, BEd, MBA, BCom, BSc degree diploma करने वाले छात्रों के लिए आयोजित है।
पंद्रह नवंबर तक किसी भी कार्य दिवस पर सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे के बीच छात्र रिपोर्ट कर सकते हैं और नियुक्ति के लिए पंजीकरण कर सकते हैं। आवेदक शैक्षिक योग्यता, निवास प्रमाण पत्र या आधार कार्ड, पासपोर्ट आकार की फोटो आदि के साथ उपस्थित होकर रजिस्टर हो सकते हैं। पद की जानकारी के लिए संपर्क करें। मासिक वेतन कार्य कुशलता के अनुसार दस हजार से बीस हजार रुपये। उम्र 18 से 35 वर्ष। काम मोबाइल का उपयोग करके फुल टाइम अथवा पार्ट टाइम के लिए भी आवेदन कर सकते हैं। वर्क फ्रॉम होम भी ऑप्शन हो सकता है। पोस्ट मैनेजमेंट ट्रेनिंग संगठन जीएमएट फाउंडेशन एबी आठ, आदर्श नगर, दुर्ग, छत्तीसगढ़। केवल जरूरतमंद व्यक्ति ही संपर्क करें। फोन नंबर नौ सात पाँच पाँच शून्य तीन नौ छः शून्य पाँच।